जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए rs aggarwal का math से अनुपात समानुपात को कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ। दोस्तों क्या है, 50 नंबर तक मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ। अगर पिछला वीडियो नहीं देखे होंगे तो उसको देख ले। आज हम लोग 51 नंबर से यानी 51 नंबर से चलेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न क्या रहा है आपका, 21, 38, 55, 106, प्रत्येक में से क्या घटाया जाए कि नई संख्याएं समानुपाती हो। अब दोस्तों दो संख्याएं तभी समानुपाती होती है जब दोनों बराबर हो। तो ये जो है 21 और 38, 55 और 106 है। आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, 21 अनुपात 38, फिर इस समानुपात का चिन्ह दीजिए, ये हो गया 55 और अनुपात 106, ये दोनों बराबर होना चाहिए। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इक्कीस बटा अड़तीस बराबर पचपन बटा एक सौ छः। अब हम इस बोला क्या घटाया जाए, तो हम इसमें x घटा देते हैं, इसमें भी x घटा देते हैं। यहाँ भी दोस्तों अगर हम यहाँ x घटा दें और यहाँ भी x घटा दें, अगर इस तरह हम तिरछा गुना करते हैं तो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, ऑप्शन उठाएंगे। तो ऑप्शन x के जगह 2 हम ले रख के देखते हैं। तो अगर 21 में हम 2 घटाते हैं, यहाँ, यहाँ भी हमको 21 में 2 घटाना पड़ेगा, फिर यहाँ 55 में हमको 2 घटाना पड़ेगा और यहाँ 106 में 2 घटाना होगा। अगर हम इसको घटाते हैं तो ये हमारा 19 आ जाता है और 38 में 2 घटाते हैं तो 36 आ जा रहा है। ठीक है, यहाँ अगर हम 55 में 2 घटाते हैं तो 53 आ जाएगा और 106 में 2 घटाएंगे तो 104। अब देखते हैं इसको काट के तो 19 दूनी 38 होता है और ये 36 आ रहा है, तब तो कटेगा ही नहीं। ठीक है, तिरपन दूनी 106 होता है, ये भी नहीं कटेगा। तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि हमारा बराबर नहीं आ रहा है। तो अब हम क्या करते हैं, अब दूसरे नंबर बी ऑप्शन को चेक करते हैं। तो क्या करते हैं, हम इसी को यहाँ मिटा देते हैं दोस्तों। ठीक है, इसी को मिटा देते हैं क्योंकि ज़्यादा लंबा क्यों लिखे। अब देखिए दोस्तों, अगर हम बी ऑप्शन उठाते हैं और बी ऑप्शन हमारा 4 है, 4 हम यहाँ रखते हैं, फिर इसमें भी 4 घटाते हैं, यहाँ भी 4 घटाएंगे और यहाँ भी 4 घटाएंगे। अगर हम 21 में 4 घटा दिए तो 17, ये 17 आ जाएगा। 38 में 4 घटाएंगे तो एक मिनट, हाँ 38 ही है, 34 आ जाएगा दोस्तों। फिर यहाँ जो है 55 में 4 घटाए तो 51 आ गया और 106 में 4 घटाए तो 102 आ जाएगा दोस्तों। अब देखिए ये 17 एकम 17, 17 दूनी 34, इक्यावन एकम एक, एक इक्यावन और इक्यावन दूनी 102। अब देखिए यहाँ 1/2 यहाँ भी आया और 1/2 यहाँ भी आया।
अगर हम इसको देखते हैं तो एक बटा दो और बराबर एक बटा दो, यानी दोनों बराबर आ गया दोस्तों। ये हमारा ये पूछ रहा था कि बराबर होना चाहिए, तो हमारा यहाँ बराबर आ गया कि क्या घटाया जाए कि नई संख्याएं समानुपाती हो, यानी बराबर हो। तो देखिए दोनों बराबर आ गया, यानी सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो बी नंबर होगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए बावन नंबर प्रश्न दोस्तों, इस तरह प्रश्न रहे तो आप ऑप्शन उठा के बनाइए, आपका आसानी से बनेगा दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन उठा लीजिएगा, बहुत अच्छी आसानी से बन जाएगा आपका। अब देखिए बावन नंबर प्रश्न दोस्तों, बावन नंबर प्रश्न है पाँच, तेरह, बाईस तथा सैंतालीस में से प्रत्येक में से क्या जोड़े कि प्राप्त संख्याएं समानुपाती हो। अब तो आपसे ये प्रश्न आसानी से बन जाएगा, एक बार ट्राई भी कर लीजिए, कोशिश कर लीजिए, देखिए आपसे आसानी से बनेगा। अब इसको भी ऑप्शन उठा के बनाइए दोस्तों। ठीक है, अब इसको हम लिखते हैं, थोड़ा सा लंबा करके लिखते हैं, चलिए शॉर्ट ही कर देते हैं दोस्तों, शॉर्ट कर देते पाँच, एक मिनट थोड़ा शॉर्ट कर रहे हैं, ये पाँच बटा तेरह इसको लिख सकते हैं हम, ठीक है, और बराबर ये बाईस बटा सैतालीस। अब हम दोनों में क्या जोड़े, तो इसमें भी एक जोड़ देते हैं, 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 क्योंकि पूछ रहा है क्या जोड़े, तो हम एक जोड़ दिए। चलिए अब देखिए यहाँ पे हम पहले ये दो रख के देखते हैं, तो पाँच प्लस दो और तेरह प्लस दो बटा में है तेरह, और एक्स की जगह पर हम दो रखते हैं, बराबर बाईस प्लस दो रखते हैं, दो, और फिर है सैतालीस, और एक्स की जगह दो रखेंगे तो सैतालीस प्लस दो, तो ये हो जाएगा सात हो जाएगा और ये हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा दोस्तों। यहाँ अगर बाईस प्लस दो करते हैं तो चौबीस हो जाएगा और सैतालीस और दो उनचास हो जाएगा। तो ये हमारा नहीं कट रहा है दोस्तों, सात दूनी चौदह होता है और यहाँ पंद्रह है, चौबीस दूनी अड़तालीस होता है, यहाँ उनचास होता है। ये हमारा ऑप्शन गलत हो जाएगा दोस्तों। ठीक, ये हमारा ऑप्शन गलत हो गया। अगर हम इसी तरह दूसरे ऑप्शन को रखते हैं, चलिए थोड़ा सा यहाँ क्लियर कर देते हैं। अब हम दूसरे ऑप्शन को रख के देखते हैं दोस्तों। अगर दूसरा ऑप्शन रखते हैं यहाँ पे क्या है, ये चार है, अगर चार रखते हैं हम इसको तो ये चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार और यहाँ भी चार, तो पाँच चार नौ हो जाएगा और तेरह चार सत्रह हो जाएगा। ये हमारा बाईस चार छब्बीस और सैंतालीस चार हो जाएगा इक्यावन, यानी ये भी नहीं कटेगा, नौ दूनी अठारह होता है, यहाँ सत्रह आ रहा है, ये भी नहीं कटेगा दोस्तों, तो ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा।
ठीक है, थोड़ा सा आपको ऑप्शन से देखना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है, क्योंकि आर कोई अगर लंबा कीजिएगा तो बहुत लंबा बन जाएगा। अब देखिए तीसरे नंबर को देखते हैं, ये तीन रखे दोस्तों, यहाँ तीन रख देते हैं, फिर यहाँ भी तीन रख देते हैं, यहाँ भी तीन, यहाँ भी तीन, तो पाँच तीन आठ हो गया और तेरह तीन सोलह हो गया। फिर देखिए बाईस और तीन पच्चीस हो गया और सैंतालीस और तीन पचास हो गया। अब इसको जब काटते हैं तो आठ दूनी सोलह यानी एक बटा दो, फिर पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस दूनी पचास, ये हमारा आ गया दोस्तों एक बटा दो बराबर एक बटा दो, यानी ये हमारा बराबर आ गया। देखिए तो यहाँ बोल रहा था क्या जोड़े की प्राप्त संख्या है समानुपाती हो, तो क्या जोड़े हम, तो अभी क्या जोड़े, तो तीन जोड़े, तो सही आंसर क्या हो गया, तो सी नंबर हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए तिरपन नंबर प्रश्न दोस्तों, तिरपन नंबर प्रश्न बोल रहा है दो संख्याएं सात और ग्यारह के अनुपात में है, इनमें से प्रत्येक में से सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, इनमें से छोटी संख्या कौन सी है, छोटी संख्या कौन सी है यही आपसे पूछ रहा है दोस्तों। और क्या जोड़ना है यहाँ पर पे दिया हुआ है, यानी ये सात एक्स मान लीजिए और ये ग्यारह एक्स, एक्स मानना पड़ेगा साथ में, प्लस इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ दे, तो सात इसमें भी जोड़ दीजिए और इसमें भी सात जोड़ दीजिए। जो सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, यानी दो बटा तीन हो जाता है। अब ये क्या होगा, तिरछा गुना हो जाएगा, ऐसे तिरछा गुना कर दीजिए, तो तीन सत्ती इक्कीस, इक्कीस एक्स प्लस सात या इक्कीस बराबर, ये ग्यारह को दो से गुना करेंगे तो ऐसे तिरछा में देखिए इस तरह से, तो ग्यारह दूनी बाईस एक्स प्लस सात दूनी चौदह। अब हम क्या करेंगे, इस इक्कीस को बराबर के इधर ले जाएंगे तो बाईस में घट जाएगा, बाईस एक्स में, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा और लंबा करके हम बताता, मैं बताता हूँ, बाईस एक्स माइनस इक्कीस एक्स। उसके बाद क्या होगा, इक्कीस को तो इधर लेके थे बराबर के इधर, अब चौदह को हम इधर ले जाएंगे दोस्तों, बराबर के इधर ले जाएंगे, तो ये इक्कीस माइनस चौदह हो गया, ठीक है। यहां तक सारे लोगों को समझ में आ गई होगी दोस्तों। अब देखिए आगे, अब बाईस एक्स में इक्कीस एक्स घटाए तो एक्स एक एक्स बचा, और इक्कीस में चौदह घटाए तो सात बचा, कितना बचा, तो सात बचा। अब बोला इनमें से छोटी संख्या कौन सी है, हमको छोटी संख्या निकालना है दोस्तों।
तो x का मान आया सात, ठीक है। अब यहाँ सात एक्स है तो सात एक्स बराबर सात और x का मान कितना है तो सात, तो सात सते उनचास हो गया। उसके बाद एक है ग्यारह एक्स, ये देखिए ग्यारह एक्स, अगर ग्यारह एक्स लेते हैं तो बराबर ग्यारह गुने एक्स का मान कितना है तो सात है, सात से गुना कीजिए तो ग्यारह सते सतहत्तर, ठीक है। तो छोटी संख्या इसमें कौन है, तो छोटी संख्या उनचास है दोस्तों, छोटी संख्या। तो सही आंसर क्या हो गया आपका, तो ये उनचास हो गया दोस्तों, ये बी नंबर में दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौवन नंबर प्रश्न दोस्तों, चौवन नंबर प्रश्न क्या आ रहा है, दो संख्या एक और तीन के अनुपात में है, यदि इनका योगफल 240 हो तो इनका अंतर कितना है। ये अनुपात में एक अनुपात तीन है और ये योगफल 240 है। क्या है, योगफल 240 है। अगर इसको जोड़ते हैं हम तो कितना आ जाएगा, तीन एक चार बराबर 240। तो एक बराबर, तो एक बराबर अगर हम लिखते हैं तो चार से काट दीजिए, चार छह के चौबीस, साठ आ गया। कितना आया, साठ आया दोस्तों। अब इसका अंतर बोल रहा है, ठीक है, क्या बोल रहा है, अंतर। अब यहां जो है दोस्तों देखिए ए एक्स है, एक बराबर एक बराबर साठ है, तो तीन बराबर, ये तीन बराबर कितना है, तो तीन गुने साठ यानी एक सौ अस्सी हो गया। और जब इसका अंतर निकालेंगे, अंतर तो कितना आएगा, एक सौ अस्सी माइनस साठ बराबर एक सौ बीस दोस्तों, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो ए नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए पचपन नंबर प्रश्न दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिए दोस्तों, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं। अब देखिए पचपन नंबर प्रश्न, किसी व्यक्ति के आय तथा व्यय क्रमशः दस और ग्यारह और दस के अनुपात में है, यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार की बचत करता है तो उसकी मासिक आय कितनी है, मासिक आय कितनी है, यही आपसे पूछा जा रहा है।
देखिए दोस्तों, ये जो आय जो है हमारा ग्यारह है, जो पहले आया वो पहला होगा, और व्यय हमारा कितना है, दस है, यानी इनकम ग्यारह है और खर्च हमारा दस है। ठीक है, तो बचत क्या होगा, चलिए यहां लिख देते हैं, आय ग्यारह और व्यय दस, इतना है दोस्तों। तो बचत क्या होगा, बचत बराबर एक। ये मासिक बचत है दोस्तों, क्या है, मासिक बचत। मासिक बचत चलिए लिख देते हैं, मासिक बचत यानी महीने का बचत है। तो वार्षिक बचत क्या होगा, वार्षिक बचत कितना होगा, ये महीने, ये बचत जो बता रहा है दोस्तों, ये मंथली महीने का बचत बोल रहा है, यहाँ यहाँ पूछ भी रहा है आपको मासिक आय। तो वार्षिक बचत बराबर एक महीने में एक रुपया बचत है, तो बारह महीना में एक गुने बारह कर देंगे यानी बारह है। तो वार्षिक बचत क्या हुआ, तो बारह। अब यहाँ बोल रहा है, अब हम वार्षिक क्यों लाए, क्योंकि प्रति वर्ष वह नौ हजार की बचत करता है, इसीलिए इसको हम वार्षिक बनाए हैं। ठीक है, तो वार्षिक बचत बारह है और यहाँ वार्षिक बचत नौ हजार बता रहा है, कितना बता रहा है, नौ। अब इसको हम मान लेते हैं बारह एक्स बराबर नौ हजार, यानी ये बोल रहा है कि बारह बचत है और ये बोल रहा है कि नौ हजार बचत है, तो एक्स बराबर क्या आएगा, तो इसको काट दीजिए, बरसते चौरासी, चौरासी और छह बचा बारह पच्चीस साठ, अरे एक जीरो, यानी एक्स बराबर कितना आ गया दोस्तों, तो सात सौ पचास। ठीक है, तो बोल रहा है मासिक आय कितनी है, मासिक आय, और मासिक आय कितना है इसका, ग्यारह है, कितना है, तो देखिए ग्यारह है, यहां भी दिया हुआ है ग्यारह है। ठीक है, मासिक आय कितना है, तो ग्यारह, तो मासिक आय यहां x बराबर इतना, यहां x मानना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, इसके साथ भी x, इसके साथ भी x, ये मानना पड़ेगा। ठीक है, तो ग्यारह एक्स बराबर सात सौ पचास गुने ग्यारह, ठीक है, x बराबर, ठीक है। चलिए अब इसको गुना कर देंगे हम, और जब इसको गुना करेंगे सात सौ पचास को ग्यारह से, तो बिरासी सौ, बिरासी सौ पचास आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। ये बिरासी सौ पचास है। अब देखिए छप्पन नंबर प्रश्न दोस्तों।
छप्पन नंबर प्रश्न क्या रहा है आपका, सात अनुपात ग्यारह के प्रत्येक पद में किस संख्या के जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार प्राप्त होगा। तो सात अनुपात ग्यारह है, अब इसको ऐसे लिख सकते हैं सात बटा ग्यारह। अब जोड़ने पर बोल रहा है तो क्या जोड़ें हम, जोड़ने पर आप इसको ऑप्शन से भी बना सकते हैं और नॉर्मल तरीके से भी बना सकते हैं दोस्तों। अब हम क्या करते हैं, इसमें x जोड़ देते हैं। किस संख्या के जोड़ने पर x जोड़ दीजिए, जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। अब हम इसको तिरछा गुना कर देंगे, आप ऑप्शन रख करके भी बना सकते हैं, नहीं तो यूं भी बना सकते हैं। तो ये सात चौके अट्ठाईस प्लस चार एक्स, उसके बाद हुआ ग्यारह तिया तैंतीस प्लस एक्स को तीन से गुना करेंगे तो तीन एक्स आ जाएगा। अब हमारा जो है ये तीन एक्स इधर आ जाएगा, ठीक है। चार एक्स में तीन एक्स घटाए तो एक एक्स बचा और ये हमारा अट्ठाईस जो है उधर चला जाएगा, यानी तैंतीस में अट्ठाईस घटा देंगे तो हमारा कितना बचेगा, तो पाँच बचेगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि जोड़ क्या रहे थे तो एक्स, और एक्स का मान कितना आया तो पाँच। हमारा सही आंसर क्या हो गया तो डी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए संतावन नंबर प्रश्न दोस्तों, संतावन नंबर प्रश्न आपका कह रहा है दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है तथा इनका लघुत्तम समापवर्तक चौरासी है, इनमें से बड़ी संख्या क्या है। दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है, ये तीन और चार, जब इसका LCM हम लेंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा। कितना आएगा, बारह। अब बारह के साथ आप x मान लीजिए तो बारह एक्स बराबर ये लघुत्तम समापवर्तक चौरासी, यहाँ लघुत्तम आया बारह और यहाँ बोला कि चौरासी है तो ये चौरासी, तो x बराबर तो बर सत्ते चौरासी कितना आया सात, ठीक है। तो बोला इनमें से बड़ी संख्या कौन है, तो बड़ी संख्या कौन है, चार है, तो ये थ्री एक्स और ये चार एक्स मानना होगा आपको। तो चार एक्स, तो चार एक्स बराबर चार और एक्स का मान कितना है तो सात, सात से गुना कर दीजिए कितना आएगा अट्ठाईस, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, सही आंसर क्या हुआ तो सी नंबर। दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब देखिए अंठावन नंबर प्रश्न दोस्तों, अंठावन नंबर प्रश्न आपका कर रहा है, दो प्राकृतिक संख्या तीन और पांच के अनुपात में तथा इनका गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, इनमें से छोटी संख्या कौन है। अब आपको गुना करने के लिए बोल रहा है, क्या गुणनफल पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है, गुणनफल है तो तीन और पांच के अनुपात में यानी थ्री एक्स गुने फाइव एक्स है और इनका गुणनफल गुना करने पर इक्कीस सौ साठ आ रहा है। कितना, इक्कीस सौ साठ। अब इसको गुना करते हैं तो तीन पचे पंद्रह और एक्स एक्स गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर इक्कीस सौ साठ। अब हम पंद्रह से इसको काट देते हैं दोस्तों, चलिए यहाँ थोड़ा सा लंबा कर दे, इक्कीस स्क्वायर बराबर ये इक्कीस सौ साठ बटा पंद्रह। अब काटिए तो तीन पचे पंद्रह और तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छः, ये सात सौ बीस आया। पाँच से काटेंगे तो पाँच एकम पाँच और दो बचा पाँच चौके बीस, फिर पाँच चौके बीस, एक सौ चौवालीस आया दोस्तों। कितना आया, एक सौ चौवालीस। यानी एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस। अगर हम एक्स पर पावर जो हटा दें तो क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस अंडर रूट हो जाएगा। और जब हम एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालें तो कितना आएगा, तो बारह आएगा दोस्तों। ये कितना आया, बारह आया। अब बोला इनमें से छोटी संख्या कौन है, तो छोटी संख्या कौन है, थ्री एक्स है। क्लियर सी बात है, ये छोटी संख्या है तो थ्री एक्स बराबर थ्री और एक्स का मान यहाँ कितने के, कितना आया, बारह आया, तो बारह से गुना कर दीजिए तो बारह तिया छत्तीस, यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, तो ए नंबर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए उनसठ नंबर पर दोस्तों, उनसठ नंबर प्रश्न है, यदि एक हजार को ए तथा बी में तीन और दो के अनुपात में विभक्त करें तो ए को प्राप्त होंगे, तो ए को कितना प्राप्त होगा, ए और ये बी को तीन अनुपात दो में हम बांट देते हैं। अगर इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा, ठीक है, पांच। अब बोल रहा है विभक्त करें ए को प्राप्त होगा, कितना प्राप्त होगा, तो ये पांच कुल है पांच और ए का भाग कितना है तो तीन, तो तीन प्राप्त होता है पांच में, तो एक हजार में कितना प्राप्त होगा, इसको काट दीजिए, पांच दूनी दस और दो जीरो, यानी हमारा दो तिया छह सौ आएगा। कितना, तो छह सौ, यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों।
तो कितना प्राप्त होगा, तो 600। क्योंकि देखिए यहां पूछ रहा है ए को प्राप्त होगा, तो ए हमारा कितना है, तो तीन था और कुल हमारा कितना है पांच, तो पांच कुल जो है बटन लिखा था पांच में तीन प्राप्त करता है तो एक हजार पे, तो 600 प्राप्त होगा। तो सही आंसर क्या होगा, सी नंबर दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए साठ नंबर प्रश्न दोस्तों। दोस्तों ये थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है। देखिए बोला ए बी सी में दस एक हजार पचास को इस प्रकार विभक्त किया गया है कि एक भाग बी तथा सी के संयुक्त भाग का हो कितना हो, तो यहां आपका हो जाएगा दो बटा पांच। कितना, दो बटा पांच, मतलब सी संयुक्त भाग का दो बटा पांच हो तब ए को मिलेंगे, तो ए को कितने मिलेंगे, ठीक है, यही प्रश्न था दोस्तों। ये थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुई है। चलिए अब देखते हैं इसको बनाते हैं दोस्तों। तो बोल रहा है ए जो है, मतलब कहने का अर्थ है दोस्तों ए का जो भाग है बी और सी के भाग के बराबर है, यानी ए बटा बी, ए बरा सॉरी ए बटा बी प्लस सी, ठीक है। अब बोल रहा है ए बी सी दस सौ पचास की इस प्रकार विभक्त किया गया कि ए का भाग बी तथा सी के भाग का दो बटा पांच हो, यानी ए हमारा दो है और बी से कितना है, पांच है, ठीक है। अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए अनुपात बी प्लस सी, यानी ए हमारा दो है और इसको ये जो है हमारा पांच है, इसको दोनों को जोड़ते हैं तो सात हो जाता है। क्या होता है, सात होता है, ठीक है। यहां तक सारे लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब बोल रहा है तो ए को मिलेंगे, ए को कितना मिलेगा यही बोल रहा है। तो सात में ये सात है दोस्तों, अच्छा एक मिनट, अब इसको मान लेते हैं सात एक्स, तो सात एक्स बराबर कितना बोल रहा है, तो दस सौ पचास बोल रहा है, दस सौ पचास यानी कुल सात सात है, सात एक्स, तो एक्स बराबर कितना आएगा, तो सात से काटते हैं इसको, तो सात एकम सात, सात पचे पैंतीस, एक सौ पचास होगा दोस्तों। कितना होगा, एक सौ पचास। अब बोल रहा है तो ए का, ए को मिलेगा, ए का भाग कितना है, तो ए का भाग दो है, तो ए का भाग जब दो है, ए को मिलेगा।
तो ए को कितना मिलेगा, ए का भाग दो है तो दो गुने एक सौ पचास तो बराबर तीन सौ मिलेगा दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हो गया दोस्तों, तो बी नंबर। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। Thank you.